हेलो दोस्तों, Ak Electronic work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी, आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि पार्ट टू में इसका बनाऊंगा, तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर हमने दोस्तों सब चीज़ करके देख लिया, पर फिर भी हमारा नहीं चला है। पर मैं एक बार आपको दिखाना चाहता हूँ हमें क्या-क्या चेंज किया था। तो यहाँ पर हमने दोस्तों आईसी चेंज की थी अभी तक तो ठीक है। अब देखते हैं इससे आगे क्या-क्या चेंज हो सकता है और क्या हमारा ख़राब हो सकता है इसमें। तो दोस्तों हमें पूरी को अच्छे से रिपेयर करना होगा और फिर इसे चला के भी देखना होगा। तो दोस्तों चलते हैं फिर इसे ठीक करते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे खोल रखा है दोस्तों, मैंने आपको बताया भी था, मैंने इसे खोल के रख रखा है। तो अब मैं एक एक आपको जो फाइनली इसे चेक करा देता हूँ क्या क्या इसमें ख़राब है और क्या क्या हमारा सही है। तो मैंने इसमें रेक्टिफायर बताया था, अभी देखते हैं हमारा ये ख़राब है प्रॉपर तरीके से या नहीं है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो अब मैं इसे सेट करता हूँ मल्टीमीटर को और एक बार आपको इसे चेक कराता हूँ कैसे कैसे आपको चेक करना चाहिए। शुरू से एंड तक देखना वीडियो को। तो यहाँ पर हम इसे पहले शॉर्टिंग देखेंगे दोस्तों। यहाँ पर हमारी शॉर्टिंग आ रही थी, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर आ रही है अभी भी बीच वाले पिन पे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी शॉर्टिंग है, तो यहाँ पर हमारी नहीं आ रही है। तो अब हमें शॉर्टिंग में क्या क्या चेक करना है अभी मैं आपको दिखाता हूँ। जहाँ पे हमारे ट्रैक जा रहते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों जहाँ पे ट्रैक जा रहे हैं तो यहाँ से पहले जंपर करते हैं, ठीक है, यानी कि उसका जो हमारा फ्यूज़ था, क्योंकि दोस्तों फ्यूज़ वाला जो था हमारा वो मैंने आपको बताया भी था, वो हमारा अंदर से फ्यूज़ उड़ रहा है। तो अब हम इसे करते हैं सब पहले इसे जंपर को, और फिर एक बार आपको शॉर्टिंग एक बार और दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे कर लेते हैं पहले, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा यहाँ पे तक जंपर हो चुका है, ठीक है। तो अब हम एक बार और सेटिंग इसकी शॉर्टिंग जो रहती है इसे ठीक करते हैं एक बार। तो मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर लगाना है और यहाँ पे आपको चेक करना है। तो यानी कि आप देख सकते हो दोस्तों अभी भी शॉर्टिंग है इसमें, ठीक है। तो अब हमें जो इसके ट्रैक पे जो दोस्तों यहाँ पे एक देख रहे होंगे, यहाँ पे ट्रैक से डायोड लगे हुए हैं, तो ये डायोड भी हमें चेक करने होंगे, क्योंकि ये दोस्तों इसी ट्रैक पे है। तो सबसे पहले ट्रैक को चेक करेंगे कि हमारा कोई सा शॉर्ट तो नहीं है इसमें। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर भी हमारी शॉर्टिंग आ रही है। वो इसी वजह से रेक्टिफायर पे शॉर्टिंग आ रही थी कि यहाँ पर हमारे डायोड ख़राब है। तो दोस्तों तो यहाँ पे तीन डायोड है, तो तीनों डायोड को चेंज कर देना होगा। अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों हमारे दो सौ सात भी हो सकते हैं और या चार हज़ार सात भी हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका कोई सा भी हो सकता है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे चेंज कर लेते हैं और यहाँ पर हम लगाते हैं फिर इनकी जगह यहाँ पे चार हज़ार सात निकलते हैं, ठीक है। यहाँ पर सेम साइज़ का लगा देंगे, सेम एम्पेयर का, तो दो सौ सात इसमें लगा देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमारा देख सकते हो, यहाँ पर हमारा निकला है चार हज़ार सात का, ठीक है। तो यहाँ हमें लगाना है दोस्तों दो सौ सात का लगा देंगे इसमें। अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ नए। तो यहाँ पर इसमें नंबर बिल्कुल मिट चुका है, तो यहाँ पर हमें दूसरा ये लगा देना होगा चेंज करके, ठीक है। तो यहाँ पर हमें सेम साइज़ का देखना होगा, अगर हमारा नंबर मिट जाता है तो हम इसमें सेम साइज़ का लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसके नंबर मिटे हुए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर बस पट्टी दिखाई दे रही है, तो मैंने वो हटा दिया। और दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने ये चार डायोड नए लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों दो सौ सात है, ठीक है। यहाँ पर दो सौ सात लगाएंगे और फिर एक बार इसे चला के देखेंगे। तो दोस्तों इन्हें लगा लेते हैं तीनों डायोड को, मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पर हम तीन डायोड लगा लेंगे और एक बार और चेक करेंगे दोस्तों आगे की शॉर्टिंग क्या-क्या हो सकती है, क्योंकि दोस्तों अगर इसी ट्रैक में हमारे डायोड ख़राब निकले हैं तो और कुछ कंपोनेंट भी ख़राब निकल सकते हैं, जैसे कि रेजिस्टेंस हुई या आगे जैना डायोड लगे रहते हैं या प्रीसेट वीसेट जो रहते हैं दोस्तों, वे भी हमारे ख़राब हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर रेजिस्टेंस है, आईसी है, आईसी तो दोस्तों अभी हमारी वर्क नहीं करी है, तो हमने आईसी भी चेंज करके देख लिया, अभी भी हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब बिल्कुल भी शॉर्टिंग नहीं है। मैंने आपको बताया था कि डायोड ही ख़राब थे, तो डायोड हमने चेंज कर दिए, वो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। तो अब हम इसने डायोड को एक एक करके चेक कर रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था एक तरफ रीडिंग आनी चाहिए और दूसरी तरफ नहीं आनी चाहिए। अगर प्लेट में लगे हो तो दोस्तों दोनों तरफ ही आपकी रीडिंग एक दिखाएगा ओम्स में। तो यहाँ पर हमने इसे अब एक बार सफा कर लेते हैं प्लेट को अच्छे तरीके से, पहले आईसी निकाल लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आईसी निकालते हैं, दूसरी इसमें इसमें डाल के देखेंगे कि हमारी चलती है या नहीं चलती है। तो यहाँ पर निकालने के बाद दोस्तों दूसरी इसमें लगा के देखेंगे। तो एक तरफ की तो दोस्तों मैंने आपको बताई थी ड्रेन होती है और एक तरफ की हमारी इसमें वीसीसी रहती है, यानी कि वोल्टेज वाली। पाँच वोल्टेज भी हो सकती है या आपकी अट्ठारह वोल्ट भी हो सकती है, क्योंकि दोस्तों अट्ठारह वोल्ट इस वजह से हो सकती है क्यों वो आपका फ़ैन चला रहा है, ठीक है, फ़ैन और डिस्प्ले। तो यहाँ पर हमारे बारह वोल्ट भी हो सकती है यहाँ पे, या अट्ठारह वोल्ट भी हो सकती है। तो दोस्तों हमें लगा के चेक करनी होगी। तो दोस्तों हमने यहाँ पर लगा दिया दूसरी आईसी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दूसरी आईसी लगा दी दोस्तों। मैंने आपको बताया था पहले तो इसमें बंद हो चुकी थी, फिर दूसरी लगा के चेक किया वो भी नहीं चली, अब तीसरी लगाई है दोस्तों, उसे देखते हैं। यहाँ पर तो शॉर्टिंग नहीं है, तो एक बार हम इसे चालू करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे रख लिया वैसे प्लेट को। अभी पहले और कुछ इसमें दिक्कत है देखते हैं यहाँ पर कि कुछ और भी फूका हो सकता है। तो मैंने आपको बताया था यहाँ पे एक आईसी के साथ साथ यहाँ पे एक डायोड फूक रहा था, तो उसे चेक करते हैं, क्या पता दोस्तों वो भी ख़राब हो चुका हो। तो यहाँ पर हम इसे पहले देखते हैं क्योंकि वो बिल्कुल काला हो रहा था, मैंने आपको दिखाया भी था पहली वीडियो में। तो यहाँ पर नहीं है, सही है यहाँ पर। तो अभी इसके बराबर का डायोड और चेक करेंगे क्योंकि यहाँ पे जाना डायोड है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला शॉर्ट है, ठीक है।
तो यहाँ पर जेनर डायोड शॉर्ट है तो दोस्तों यहाँ पर हम इसे चेंज कर देंगे। तो और डायोड जो होते हैं दोस्तों वो सही है, ठीक है, यहाँ पे सही है ये वाला, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये जो है यहाँ पर, यहाँ पर है इसका जेनर डायोड। तो दोस्तों जेनर डायोड इसमें बारह वोल्ट भी हो सकता है या पाँच वोल्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे चेंज करेंगे और फिर इसे एक बार फाइनली चला के देखते हैं, क्या पता दोस्तों इसकी वजह से नहीं चल रहा हो। तो दोस्तों वन बाय वन जितने भी कंपोनेंट रहते हैं सारों को चेक करना होगा कि हमारे ख़राब तो नहीं है। तो यहाँ पर हम इसे निकाल लेते हैं और एक बार आपको दिखाएंगे निकालने के बाद, ठीक है। तो मैं इसे निकाल लेता हूँ अच्छे तरीके से। दोस्तों सोल्डिंग जो जो रहता है हमारा शील्ड वायर, तो दोस्तों सोल्डिंग इससे ही हटानी होगी क्योंकि दोस्तों प्रिंट फट जाते हैं। आपको ये ध्यान में रहना चाहिए कि इससे करना चाहिए आपको, ठीक है। सो इससे नहीं करना चाहिए जो आयरन रहता है। तो यहाँ पर हम इसे हटा लेते हैं जेनर डायोड को, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमने जेनर डायोड हटाया और इसमें एक बार अब फिर से चेक करेंगे दूसरा लगा के कि हमारे चलता है या नहीं चलता है। तो यहाँ से कोई चिमटे की सहायता से आप इसे हटा सकते हो और फिर निकाल के इसे चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है आपकी फुल कंडीशन में डेड है और ये आईसी भी फूक रही है, तो आसपास के पहले आपको चेक करना होगा, जैसे मैंने आपको बताया वन बाय वन। अगर आपकी सब चीज़ ठीक है फिर भी नहीं चल रहा, वो उसका भी मैं रीज़न बताऊंगा आपको। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों बिल्कुल शॉर्ट है। तो यहाँ पर जिधर पट्टी वाला एरिया उधर पट्टी वाला एरिया रहने देना है और जिधर हमारा माइनस है उधर माइनस की तरफ ही। तो जैसा था उसमें ऐसे ही लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने जैसे इसमें निकाला है तो ऐसे ही इसमें लगाएंगे दोस्तों। बारह वोल्ट का है ये, तो बारह वोल्ट वाला यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि बारह वोल्ट के ट्रैक पर यहाँ पर लग रहा था, ठीक है दोस्तों। वो तो आप अब आपके पास आता हो तो आप उसे चेक कर सकते हो दोस्तों कि यहाँ पर कौन से ट्रैक कहाँ पर जा रहा है और कैसे इसे चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमारे दोस्तों यहाँ पर बारह वोल्ट का ट्रैक जा रहा था, तो दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर हमारा अब शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, ठीक है। अब इसे लगाते हैं, तो एक बार लगाने के बाद दोस्तों इसे चेक करते हैं फिर। तो यहाँ पर हमें इसे प्लस की तरफ प्लस लगाना है और माइनस की तरफ माइनस लगाना है, ठीक है। यहाँ पर हमने लगा दिया दोस्तों इसे। तो अब हम इसे चेक करते हैं। पहले हम इसे सोल्डिंग करेंगे और फिर इसे फाइनली एक बार चालू करके देखेंगे कि चलता है या नहीं चल रहा है अभी भी। तो दोस्तों हमने सब फाइनली वैसे सब चीज़ चेक कर लिया है, क्योंकि वन बाय वन फॉल्ट निकल रहा था तो हमने उसे सब चीज़ बदल दी है और फिर हम एक बार और चाल इसे चेक करके देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे सोल्डिंग करके और एक बार और इसे फाइनली चेक करेंगे।
तो यहाँ पर हमने लगा दिया दोस्तों जेनर डायोड, तो आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा दोस्तों बारह वोल्ट वाला लगता है, और अगर आपको नहीं पता या आपका फूक जाता है जेनर डायोड तो आप यहाँ से वीडियो देख के उसमें लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसे लगा दिया है। तो अब दोस्तों हमने इसे लगा तो दिया, अब इसे मैं एक बार शॉर्टिंग और चेक कर लेते हैं, क्या पता दोबारा से दिखा रहा हूँ शॉर्टिंग। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल सही तरीके से सही दिखा रहा है ओम्स, जो भी हम कंटिन्यूटी पे चेक करते हैं। तो अब इसे प्लेट को सफा करना होगा, जो हमारे पीसीबी रहते हैं, जिससे कि जो सोल्डिंग बॉल रहती है वो हमारी शॉर्ट सर्किट ना करे। तो यहाँ पर हमने बिल्कुल अच्छी तरीके से करनी है सोल्डिंग, ठीक है दोस्तों। तो हमारी हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो दोस्तों अब हमारे फाइनली काम हो चुका है इसमें। अब एक बार और देखते हैं इसे चला के। दोस्तों सबसे पहले हमने इसमें जो जो इसमें करा है हमने, तो वही हमें देखना होगा, ठीक है। तो अब इसे एक बार बॉर्डर को लगा लेते हैं। यहाँ पर एसी वोल्टेज चेक करेंगे दोस्तों कि हमारी आ रही है या नहीं आ रही है। तो यहाँ पर हम इसे बोर्ड में लगाते हैं और एक बार फाइनली चेक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों अभी नहीं चला है। तो जैसे मैंने लगाया तो अब पहले इसमें सो इसमें देखते हैं यहाँ तक हमारी एसी वोल्टेज आ रही है या नहीं आ रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो सौ अड़सठ के करीब हमारी वोल्टेज आ रही है। तो दोस्तों अब हमें एक हज़ार पे चेक करनी होगी। तो एक हज़ार पे भी हमारी आ रही है, यानी कि डीसी वाले पे, प्लस और माइनस पे। तो यहाँ पर मैन कैपेसिटर पे आ रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोयल पे चेक कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे भी आ रही है हमारे दोस्तों, देख सकते हो बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर हमारी नहीं दिखाने का, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी नहीं दिखाने का, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर ट्रैक जा रहा है। तो यहाँ पर हमारी कोयल है, तो कोयल से होके प्लस और माइनस में चेंज हो जा रही है। प्लस और माइनस नहीं रहता दोस्तों कोयल का, वैसे सिंपल ही रहती है। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम चेक करेंगे पाँच वोल्टेज बननी है या नहीं बननी है फ़ैन पर। तो यहाँ पर फ़ैन पे तो चेक करते हैं, तो यहाँ पर हमारी नहीं बननी है। तो बारह वोल्ट भी हो सकती है दोस्तों या पाँच वोल्ट, बारह वोल्ट हो सकती है, क्योंकि जेनर डायोड बारह वोल्ट का है, तो बारह वोल्ट हो सकती है वहाँ पर, तो वहाँ पर नहीं बननी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसे सब चीज़ चेक किया तो हमारे नहीं चला अभी भी। देख सकते हो दोस्तों मैं यहाँ पर ऑन ऑफ का दबा रहा हूँ, यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो अब हम इसे हटा लेते हैं, एक बार और चेक करते हैं दोस्तों हमारी क्या ख़राब हो सकता है। सिंपल जैसे जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, मैंने आपको दिखाया भी करके, तो ये क्या क्या ख़राब हो सकता है। सबसे पहले अब हमें कंटिन्यूटी में लगाना होगा और एक बार और चेक करना होगा, यहाँ पर हमारी वोल्टेज आ रही है, ये वो ये हमारा एस एम ट्रांसफार्मर ठीक है या ख़राब है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रांसफार्मर के यहाँ पर देख रहा हूँ मैं जैसे एस एम ट्रांसफार्मर, तो यहाँ पर सही है, यानी कि ओम्स दिखा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये वाला तो सही है हमारा एस एम ट्रांसफार्मर। तो दोस्तों हमारी दिक्कत किस चीज़ में, अभी हम एक बार चेक करते हैं। जो यहाँ पर दोस्तों एक मैन कैपेसिटर है, मैन कैपेसिटर पे एक बार करंट देखते हैं दोस्तों आ रहा है या नहीं आ रहा है, स्पार्किंग चेक करेंगे।
ठीक है दोस्तों, अगर नहीं आता है तो इसे भी चेंज करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर स्पार्किंग नहीं बननी है, बहुत कम बननी है, बस बल्ब जल रहा है। ठीक है, स्पार्किंग बिल्कुल भी नहीं बननी है, यानी कि करंट नहीं रुक पा रहा है। तो दोस्तों ये मैं इसका मेन कैपेसिटर रहता है, यहाँ पे हमारे 300 वोल्टेज के करीब आपको डीसी में मिल सकती है। तो दोस्तों हम इसे चेंज करते हैं हम एक बार। तो जो जो मैंने दोस्तों आपको बताया, एक बार आप भी ऐसी करके देखना, अगर आपके पास कंडीशन डेड आती है इसकी। तो यहाँ पर हम इसे बदलते हैं और एक बार इसे चेक करते हैं कौन से नंबर का इसमें कैपेसिटर लगा है और कौन से का नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर इसे पहले निकाल लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम सील्ड वायर से यूज करेंगे दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसे सोल्डिंग को बिल्कुल अच्छी तरीके से हटा लेंगे जिससे कि प्लेट ना फटे। तो यहाँ पर हमारा निकल चुका है दोस्तों, आप देख सकते हो, और थोड़ा रह रहा है, अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे दोस्तों यहाँ पर निकल चुका है। अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कौन से नंबर का यहाँ पर कैपेसिटर लगा हुआ था। तो यहाँ आप देख सकते हो फोर पॉइंट सेवन मी ऑफ और यहाँ पर इसमें ढाई सौ वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ था। तो दोस्तों इसमें वही हम कैपेसिटर लगाएंगे जो सा हमारा था, इसमें चार सौ, साढ़े चार सौ वोल्ट का था, ढाई सौ कह रहा था मैं दोस्तों आपको। तो यहाँ पर हमारे यहाँ पर दिख नहीं रहा है ढंग से, तो यहाँ पर हमारा वैसे साढ़े चार सौ का है, क्योंकि दोस्तों तीन सौ वोल्ट बनाएगा तो साढ़े चार सौ तो चाहिएगी इसे। तो यहाँ पर हमने माइनस की जगह माइनस लगाना है और प्लस की जगह प्लस लगाना है, जैसे हमारी डायरेक्शन में निकला है ऐसे ही आपको लगाना होगा। क्योंकि दोस्तों वैसे पीसीबी पे लग छपा रहता है कि माइनस किधर है और प्लस किधर है, वैसे आप देख सकते हो उस पर। तो यहाँ पर हम इसे मैं लगा देंगे दोस्तों, वैसे थ्री पॉइंट सेवन मी एफ का निकला था, फोर पॉइंट सेवन का, पर हम इसमें लगाएंगे दोस्तों दस मी एफ का। ठीक है, तो यहाँ पर प्लस की जगह प्लस लगा दे और माइनस की जगह माइनस लगा दिया। तो जहाँ जहाँ मैंने दोस्तों आपको बताया था वहीं आपको लगाना है। पहले हल्का सा पेस्ट लगाएंगे और फिर इसमें सोल्डिंग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमने इसे लगा दिया बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो दोस्तों अब इसमें एक बार फाइनली आप एक चेक करते हैं, क्योंकि पहले करंट स्टोर नहीं हो रहा था, अब एक बार और इसमें चेक करेंगे, क्या पता दोस्तों करंट आ जाए और ये चलने लग जाए। क्योंकि दोस्तों 300 वोल्टेज ज़रूरी है हमारी, इसमें 300 वोल्टेज नहीं आएगी तो आगे का काम नहीं करेगा। तो यहाँ तक मेन कैपेसिटर तक आपको देखना होगा कि हमारे यहाँ तक करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर आपका फुल कंडीशन डेड आता है, आईसी भी बदल ले, सब चीज़ चेंज कर, चेंज कर लिया आपने, डायोड भी फूक रहे थे वो भी चेंज कर लिया, रेक्टिफायर भी चेंज कर लिया, पर फिर भी नहीं चला है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि ये चेक इसमें चेक करिए और इसमें आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होता है तो वीडियो को आखिरी तक देखें, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ और क्या इसमें चेंज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपके सेम नंबर की आईसी नहीं मिलती है तो यहाँ पर हमें इसे सफा करना होगा।
तो यहाँ पर हम इसे बोर्ड में लगा लेते हैं और एक बार अब फिर से चेक करते हैं। तो दोस्तों हम अभी हमारा नहीं चला है, पर अभी स्पार्किंग बिल्कुल सही तरीके से कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा अभी भी बिल्कुल नहीं चला है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना होगा, अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो हमने दोस्तों सब चीज़ें बदल ली और फिर भी हमारा नहीं चल रहा है। तो दोस्तों थोड़ी सी छोटी सी पीसीबी है, आप देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों फॉल्ट कई सारे हो सकते हैं इसमें। तो यहाँ पर हमने वन बाय वन सब चीज़ चेक किया दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं चला है। अब भी देख लीजिए दोस्तों वोल्टेज नहीं आई है, यानी कि 20 वोल्ट हमने 200 पे लगा रखा है या 20 पे, तो हमारे यहाँ पे कम से कम 15 एक तो वोल्टेज आनी चाहिए थी। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। ठीक है, 12 के करीब आनी चाहिए थी दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज फ़ैन को चलाने के लिए, तो यहाँ पर बिल्कुल भी हमारी नहीं आ रही है। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, हमने एक बार और इसमें बोर्ड में लगाया, तो यहाँ पर मैं एक बार चेक कराना चाहता हूँ, यहाँ पर नहीं चला है। ठीक है, मैंने अभी पहले भी चेक किया था और अब भी मैं आपको चेक करा रहा हूँ, बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो अब दोस्तों हमें करना क्या होगा, आईसी को निकालना होगा और जो एसएम ट्रांसफार्मर रहता है एसएम ट्रांसफार्मर को भी निकालना होगा। तो दोस्तों वो क्यों निकालेंगे अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर हमने कॉइल खोल लिया है, ये खोल के रख रखी है दोस्तों। तो मैं आपको एक बार आप बताना चाहता हूँ, हमने सब चीज़ चेक किया था, तो एक बार और मैं चेक कराऊंगा और फिर आपको फाइनली इसका, इसका रिजल्ट दिखाऊंगा दोस्तों, चलता है या नहीं चलता है। तो यहाँ पर हमने दोस्तों इसे हीट सिंक भी लगा लिया जिससे कि हमारा फूके ना। तो यहाँ पर हम इसे कोयल को भी और जो फ़ैन का इसकी है, ठीक है, फ़ैन की भी क्लिप निकाल लिया दोस्तों। यहाँ पर हमने जिक तो आईसी को और एसएम ट्रांसफार्मर को निकाल लेते हैं। ठीक है दोस्तों, वो क्यों निकालते हैं अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले इसे निकालते हैं और फिर आपको इसे चला के दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों दूसरे नंबर की आईसी मिल जाती है या सेम नंबर की मिल जाती है तो उनकी पिन आउट अलग-अलग हो जाती है। वैसे ड्रेन तो सेम रहती है, पर जो पिन आउट वीसीसी रहती है वो हमारी अलग हो जाती है, क्योंकि दोस्तों इस वजह से नहीं चल पाता है। क्योंकि हमारा एसएम ट्रांसफार्मर ठीक है पर हमारी आईसी नहीं चल रही है, यानी कि उसका रीज़न हो सकता है दूसरा। तो दोस्तों हमने ये मॉड्यूल मंगवाया है, यहाँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी 300 वोल्ट डीसी की है। ठीक है, यहाँ पर जो हमारी मेन कैपेसिटर मैंने आपको बताया था 300 वोल्ट डीसी की है और इसमें 15, 12 और 5 और ग्राउंड, ये वोल्टेज अलग-अलग है। तो दोस्तों इसे लगाना कैसा है अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर। तो ये 100% वर्क करेगा दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि दोस्तों हमने चेक कर लिया, हमें आईसी नहीं मिल रही है, पर फिर हम इसे अब मॉड्यूल को लगाते हैं और एक बार आपको चेक कराते हैं। तो यहाँ पर हमने प्लस और माइनस चेक करना है सबसे पहले।
कौन सा है प्लस और माइनस। यानी कि आप दोस्तों कैपेसिटर जो मैंने आपको बताया था जहाँ पर स्टोर करंट जो करंट था वो हमारे स्टोर नहीं हो रहा था, तो हमने दूसरा कैपेसिटर लगाया तो दोस्तों वहाँ पर हमारा सही चलने लग गया। तो अब हमें वहीं प्लस भी वहीं लगाना होगा और माइनस भी वहाँ पर ही लगाना होगा। वो क्यों दोस्तों, जिससे कि हमारा चल जाए, क्योंकि दोस्तों 300 वोल्टेज आपके वहीं मिलेंगे। क्यों साढ़े चार सौ वोल्टेज का तो हमने वो कैपेसिटर लगाया था दस एम एफ का, तो यानी कि आपके वहाँ पे 300 वोल्टेज के करीब मिल सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये नहीं हो, आईसीबी नहीं मिल रही हो, आपने आईसीबी वैसे मिल भी गई है पर फिर भी हमारा नहीं चल रहा है, तो आप उसे ऐसे ही चेक कर सकते हो। मैंने आपको बताया मॉड्यूल लगा के, क्यों मैं इसमें मॉड्यूल लगा देंगे तो ठीक चलने लग जाएगा। तो दोस्तों मॉड्यूल बिल्कुल सही वर्क करेगा, जैसे कि हमारा पहले कर रहा था ये Induction, तो ऐसे आपका अब भी ऐसे करेगा। ठीक है, ऐसे गर्म करेगा। और ठीक है, यहाँ पर अभी मैं आपको वैसे चला के दिखाऊंगा, बिल्कुल भी आपका मॉड्यूल फूकने वाला नहीं है। तो अब हमें 300 वोल्ट है डीसी के, तो डीसी के कहाँ मिलेंगे, अभी मैं प्लस और माइनस पे लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारा प्लस और माइनस है, जो मैंने मेन कैपेसिटर बताया था, तो मेन कैपेसिटर के माइनस वाला उधर जा रहा है दोस्तों, जो सब जगह जा रहा है, और वो माइनस वहाँ पर है। तो यहाँ पर हम इसे लगा देंगे। सबसे पहले प्लस लगाएंगे और माइनस। वो तो कैसे लगा सकते हो दोस्तों आप, जहाँ पे आपका वो ट्रैक वहाँ पे आपको प्लस लगाना है और फिर वहाँ पे दूसरे वाले पे उसके अपोजिट साइड माइनस लगाना है। तो यहाँ इसे लगा लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने दोनों तार यहाँ पे दोस्तों लगा दिए, माइनस पे और प्लस पे। तो माइनस की जगह माइनस और प्लस की जगह प्लस। तो अब हमें दोस्तों उसके 12 वोल्ट के और 18 वोल्ट के यहाँ पे कनेक्शन करने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसका ग्राउंड ले लेते हैं, यानी कि माइनस वाला। ठीक है, यहाँ पर ग्राउंड है, जीएनडी रहता है दोस्तों उसका कोड। तो ग्राउंड को दोस्तों जीएनडी भी कह सकते हो, ग्राउंड भी कह सकते हो। ठीक है, यहाँ पर वैसे ब्राउन रहता है ज़्यादातर कोड दोस्तों ग्राउंड का, पर यहाँ पर दोस्तों इसमें मॉड्यूल में जो दे रखा है ब्लैक दे रखा है। तो आपको इसी हिसाब से आपको चलना होगा, अपने हिसाब से नहीं चलना है। तो यहाँ पर जैसे हमने आपको बताया था माइनस है, तो यहाँ पर माइनस का ब्लैक वाला दे रखा है, तो यहाँ पर हम इसे ब्लैक वाले को लगाएंगे। वैसे पीसीबी पे भी लिख रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अब हमें यहाँ पे माइनस वाला यहाँ पे ट्रैक करके देखना होगा, कहाँ माइनस का सब जगह जा रहता है दोस्तों, उसे कहीं भी लगा सकते हो माइनस वाले को। तो हमने यहाँ पे माइनस का इसमें लगा दिया। ठीक है, अब हमारे आ जाते हैं दोस्तों दूसरे नंबर की, उसकी बारह वोल्ट या अट्ठारह वोल्ट कोई सी भी वायर हो सकते हैं यहाँ पर। अभी मैं आपको दिखाता हूँ दूसरे वाला, तो यहाँ पर अट्ठारह वोल्ट है। ठीक है, तो यहाँ अट्ठारह वोल्ट है, तो यहाँ पर हमें यहाँ पर रहता है दोस्तों एस एम ट्रांसफार्मर के नीचे इसमें डिजिटल लिखी रहती है, तो डिजिटल लिखी रहती है। यहाँ पर हमारे डायोड लग रहा है, तो यहाँ पे हमारा अट्ठारह वोल्ट का आप वहाँ पे वायर लगा सकते हो। तो अब हमें कौन सा लगाना है दोस्तों, अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर।
तो यहाँ पर हमारा रेड है, तो यहाँ पर अट्ठारह वोल्ट पे रेड लगेगा, रेड या ऑरेंज, ऑरेंज है दोस्तों यहाँ पर, तो हम इसे ऑरेंज को लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने इसे लगाना जहाँ पर मैंने आपको बताया था अट्ठारह वोल्ट पे, तो ऐसे ही चेक करके आपको लगा देना होगा, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो आपको ऐसी अगर कुछ भी नहीं मिल रहा है इसका सामान तो मॉड्यूल लाइए और मॉड्यूल लगा दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आखिरी काम है, क्योंकि दोस्तों हमारी आईसी नहीं चली है, हमने तीन तीन बदल के देख ली पर फिर भी हमारी आईसी नहीं चली है। तो दोस्तों मॉड्यूल की प्राइस की बात की जाए तो यहाँ पर हमारा सौ रुपये के तक के करीब आपका आ जाएगा। आपके यहाँ पर बस थोड़ा सा दस या बीस रुपये महंगा मिल सकता है, पर आपको मिल जाएगा ज़रूर। तो यहाँ पर हमने इसे ऐसे इसमें भी बारह वोल्ट वाला लगा देंगे, जैसे मैंने आपको बताया था एक बार अट्ठारह वोल्ट वाला और एक बार बारह वोल्ट वाला। तो ये बारह वोल्ट वाला भी दोस्तों इसके बराबर में ही है, उसे भी वहाँ पे लगा देंगे। एस एम ट्रांसफार्मर के वहीं रहता है दोस्तों, तो उसके बराबर के डायोड के पास उसे लगा देंगे। तो दोस्तों अब हम इसे चला के आपको दिखाएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने सब चीज़ लगा दिया। अब दोस्तों ये आखिरी का वायर बचा पाँच वोल्टेज वाला, तो दोस्तों इसकी ज़रूरत नहीं है, आप इसे काट सकते हो या आप इसमें ऐसी टेप लगा के इसे छोड़ सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो हमने यहाँ पर अब इसे चला के दिखाना है आपको। सबसे पहले इसकी जिक लगा लेते हैं और फिर एक बार आपको फाइनली चेक कराएंगे चलता है या नहीं चलता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर इसे लगा लिया है और जो ये हमारी इसकी है कोयल की, कोयल की जिग भी दोस्तों यहाँ पर लगा लेते हैं, जो मैग्नेटिक फ्लक्स बनाता है और उसे गर्म करता है, जो भी हमारे बर्तन वर्तन रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लगा दिया है। तो दोस्तों अब मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर, तो हमने यहाँ पर फाइनली एक बार इसे रख लेते हैं और एक बार आपको चला के दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे पीसीबी को अच्छे तरीके से सेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसे कनेक्ट करते हैं वायर को एक बार, ठीक है। यहाँ पर हमने इसमें मेन लाइन देनी है और मेन लाइन दे के दोस्तों चेक करना है। सबसे पहले सीरीज बोर्ड में लगाइए, क्योंकि दोस्तों कुछ गलती होती है तो वहाँ पर हमारी सही हो जाएगी। तो दोस्तों वैसे रेड लाइट उसमें जल चुकी है, आपने देखा होगा। तो यहाँ पर मैं एक बार आपको फाइनल चेक करा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे तरीके से चलने लग गया है। और दोस्तों ये ई जीरो कोड क्यों दिखा रहा है, यानी कि ई जीरो अभी हमने इसमें कुछ सामान नहीं रखा है, इस वजह से हमारा ई जीरो कोड यहाँ पर दिखा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से चल चुकी है। मैंने आपको बताया कि क्या-क्या चेक करना चाहिए, अगर सब चीज़ ख़राब है तो आप इसमें मॉड्यूल लगा सकते हो। जैसे कि मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ, बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।